नमस्ते दोस्तों, pollution हम सब के लिए बहुत बड़ी समस्या बनता जा रहा है। इसके बहुत कारण है। पॉपुलेशन के इंक्रीज होने से प्रदूषण काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। pollution चाहे पानी की वजह से हो या हवा की वजह से, नुकसान हम सब के लिए ही है। इसकी वजह से किसी को कैंसर है तो किसी को शुगर हो गया है तो किसी को हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो गया है। Pollution are mainly three types, water pollution, air pollution and noise pollution. पर आज हम यहाँ Air pollution से होने वाले नुकसान के बारे में आप सबका ध्यान केंद्रित करना चाहता हूँ। Air pollution एक ऐसा प्रदूषण है जिसके कारण रोज़ ब रोज़ मानव स्वास्थ्य खराब हो रहा है और environment के ऊपर भी इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है। यह प्रदूषण Ozone लेयर को पतला कर रहा है, जिससे आप घर के बाहर कदम रखते ही महसूस करते हैं कि हवा किस तरह प्रदूषित हो चुकी है। यह प्रदूषण बसों, स्कूटरों, कारों तथा कारखानों की चिमनियों से हो रहा है। सिगरेट का धुआँ भी हवा को दूषित करने में पीछे नहीं है। जहाँ पर वायु प्रदूषण ज़्यादा हो जाता है, वहाँ लोगों की आँखों में जलन, चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम, खांसी आना आम बात हो जाता है। तो आइए जानें कि वायु प्रदूषण को कैसे कम किया जा सकता है। इसको कम करने के लिए अधिक से अधिक साइकिल का इस्तेमाल करना चाहिए, सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करना चाहिए, बच्चों को कार से स्कूल न छोड़ें बल्कि स्कूल बस के लिए प्रोत्साहित करें। अपने घर के लोगों को कारपूल बनाने के लिए कहें, जिससे कि वे एक ही कार में बैठ के ऑफिस जाएं, जिससे पेट्रोल भी बचेगा और pollution भी कम होगा। अपने घरों के आसपास पेड़ पौधे लगाएं तथा उसका देखभाल करें। पार्क में सूखी पत्तियां हो तो जलाएं नहीं बल्कि उसका खाद बनाएं। यह सब आप करके Air pollution को बढ़ने से रोक सकते हैं और पर्यावरण को हरा भरा बना सकते हैं। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आप Air pollution को कम करने में अपना योगदान देंगे। Thank you, have a great day. जय हिंद।